हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं B.A. Third year के सेकंड पेपर के प्राचीन इतिहास के एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। दोस्तों ये क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई साल एग्जाम से पूछा जा चुका है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसका आंसर। यहाँ पे है प्रागैतिहासिक मानव पर्वत की गुफाओं को अपने अधिवास के रूप में प्रयुक्त करता था, यानी कि जो प्रागैतिहासिक मानव थे बहुत समय पहले, आदि मानव आप कह सकते हैं, उस समय जो लोग थे वो पर्वत की गुफाओं में, यानी कि पहाड़ों की जो गुफाएँ होती थीं वहाँ पे जो अपना वास करते थे, या यानी कि वहाँ पे वो जो लोग रहते थे वहाँ पे उनका घर होता था, क्योंकि उनके पास कोई घर बनाने का उतना ज़्यादा दिमाग नहीं था, तो वो लोग ज़्यादातर गुफाओं में ही रहते थे। अतः उसने अपने भाव को व्यक्त करने के लिए गुफाओं की दीवारों को आश्रय के लिए आश्रय लिया। यहाँ पे कहा जा रहा है कि उनके मन में जो विचार आए, जो उन्होंने सोचा, उसको व्यक्त करने के लिए इन लोगों ने जो है गुफाओं की दीवारों का आश्रय लिया, यानी कि अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए जो गुफाओं की दीवार थी उस उनका सहारा लिया, जो कि इस समय तक ले, लेखन कला का प्रचलन नहीं हो सका था। यहाँ पे कहा जा रहा है कि उस समय पे जो है लिखने की कला का प्रचलन नहीं था, यानी कि लिख के कुछ बताया जा सके, क्योंकि उस समय ज़्यादातर जो शब्द वगैरह खोजे नहीं गए थे कि किस शब्द को किस प्रकार से लिखा जाएगा, तो इसीलिए वहाँ पे जो है लेखन का प्रचलन नहीं था। इसलिए तत्कालीन मानव ने अपने मनोभावों एवं परिस्थितियों को व्यक्त करने के लिए चित्रों का आश्रय लिया। दोस्तों उस समय जो लेखन कला नहीं था तो लिख के कुछ लोग नहीं बता पाते थे, लेकिन वहाँ पे जो है चित्रों को बनाकर उस समय के लोगों ने बताया कि वो किस प्रकार से जीवन व्यतीत करते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया है कि उस समय के जो मानव थे उन लोगों ने जो अपने मन के भावों को जो है इसी परिस्थिति में व्यक्त करने के लिए चित्रों का आश्रय लिया। तो ये था थोड़ा सा हम लोग लोगों ने देख लिया कि भूमिका आप समझ सकते हैं कि प्रागैतिहासिक मानव जो है उन उन लोगों ने जो है किस प्रकार से चित्रकला को जन्म दिया, क्योंकि उनके पास शब्द नहीं थे तो उन्होंने जो है चित्रों को बनाकर ही अपने मनोभावों को वर्णन किया। अब यहाँ पे देखते हैं कि हम लोग चित्रों में वो लोग रंग कैसे भरते थे, तो रंगों का निर्माण किस प्रकार से होता था उस समय में। आजकल तो हम लोग देखते हैं मशीनों से रंगों का निर्माण हो जाता है और बहुत अच्छे अच्छे कलर्स बन जाते हैं, लेकिन उस समय जब कुछ नहीं था, कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, तब जो है रंगों का निर्माण किस प्रकार से होता था। रंगों का निर्माण अगला हेडिंग है हमारा और इसे देखते हैं। चित्रों को बनाने के लिए अलग अलग पत्थरों पर कूट पीस कर रंग बनाया जाता था। चित्रांकन के लिए बहुधा लाल, काले व सफ़ेद रंग का प्रयोग किया जाता था। काले रंग के लिए कोयला, काजल एवं कालिख का प्रयोग किया जाता था। सफ़ेद रंग के लिए खड़िया में चर्बी मिलाई जाती थी एवं गेरू तथा फिरोजी के लिए पत्थरों को पीस कर बनाया जाता था। रंगों को मिलाने के लिए हड्डी आदि का प्रयोग किया जाता था। उस समय का जो ये वर्णन हो रहा है कि उस समय पे जो चित्रों को बनाने के लिए अलग अलग पत्थरों को जो है कूट पीस कर रंग बनाया जाता था, जिनमें कि जो बहुधा लाल रंग था, काले रंग थे और सफ़ेद रंग का प्रयोग किया जाता था। यानी उस समय के चित्रों में जो है ज़्यादातर लाल रंग थे, काले रंग थे और सफ़ेद रंग थे। और काले रंग का जो था उसको जो है कोयले से बनाया जाता था या फिर काजल से या कालिख से। जब लोग आग को जलाते थे तो वहाँ पे जो कालिख रहती थी उससे बनाया जाता था। सफ़ेद रंग के लिए खड़िया जो होती है उसमें चर्बी मिलाई जाती थी।
तथा गेरू एवं फिरोजी के लिए पत्थरों को पीस कर बनाया जाता था और रंगों को मिलाने के लिए जो है हड्डी का प्रयोग किया जाता था। तो ये जो था उस समय की जो है प्रक्रिया थी रंगों को बनाने के लिए और उनको जो है भरने के लिए। अब देखिए चित्र निर्माण पद्धति को देख लेते हैं। अगला हमारा हेडिंग है कि उस समय जो है चित्र को किस प्रकार से निर्माण किया जाता था। तो प्रागैतिहासिक अधिकांश चित्र मात्र रेखाओं से बने हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि उस समय जो है ज़्यादातर जो चित्र होते थे वो रेखाएँ से ही बने हुए थे और ये लोग दो या तीन रेखाओं के प्रयोग द्वारा मानव आकृतियाँ बना ली जाती थी। यानी कि उस समय में जो लोग थे वो लोग दो या तीन रेखाओं की आकृतियाँ बना लेते थे। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा हो होगा कुछ चित्र, उसी प्रकार से जो है दो या तीन रेखाओं में वो लोग बनाते थे। दो या तीन रेखाओं के चित्र यहाँ पे आपको डिस्प्ले पे दिखाई दे रहा होगा। रेखाओं को बनाने के लिए नुकीले पत्थरों का प्रयोग किया जाता था, यानी कि उस समय जो है नुकीले पत्थरों का प्रयोग किया जाता था रेखाओं को बनाने के लिए। सीधी या आड़ी तिरछी लकीरों के से बीच का भाग भर दिया जाता था और जो सीधी या आड़ी तिरछी लकीरें थीं उनसे जो है बीच का भाग भर दिया जाता था। तो ये था चित्र निर्माण की पद्धति, यानी कि वहाँ पे जो है चित्रों को किस प्रकार से बनाया जाता था और रंगों को किस प्रकार से बनाया जाता था, ये तो हम लोगों ने देख लिया। और चित्रों में रंग कैसे भरा जाता था इसको भी हम लोगों ने देख लिया कि आड़ी तिरछी लकीरों से बीच का भाग रंग से भर दिया जाता था। आगे चलिए हम लोग देखते हैं कि प्रागैतिहासिक चित्रकला के प्रमुख केंद्र एवं कलाकृतियाँ क्या है, यानी कि कहाँ पे जो है ये सारे चित्र प्राप्त हुए हैं जिनके आधार पर हम ये सारी बातें कर रहे हैं। तो विंध्याचल की पहाड़ियों में एक स्थान पर फिरोजी रंग को तैयार करने की सामग्रियाँ प्राप्त हुई हैं। यहाँ सिलबट्टा से पीसा गया है, बट्टे पर वही रंग लगा है जो पशुओं के अंकन में प्रयुक्त है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विंध्याचल की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे जो है फिरोजी रंग को तैयार करने की सामग्री प्राप्त हुई है। यहाँ वहाँ पे जो बहुत सारी सामग्रियाँ प्राप्त हुई हैं जिससे कि यह स्पष्ट होता है कि फिरोजी रंग बनाने के लिए इन सामग्रियों का प्रयोग किया जाता था। और वहाँ पे जो है एक सिलबट्टा प्राप्त हुआ है, यानी कि सिलबट्टे पे जो है एक रंग लगा हुआ है, जो रंग जो है चित्र को बनाने में प्रयुक्त किया गया है। तो इससे एकदम क्लियर हो जा रहा था कि ये जो सिलबट्टा है इसी पे जो है रंग बनाया जाता था। आगे हम लोग देखते हैं कि जो बट्टे का वही रंग है जो पशुओं के अंकन पशुओं के अंकन में प्रयुक्त हुआ है, यानी कि जो पशुओं को चित्र बनाने में रंग लगा है वही जो है उस सिलबट्टे पे लगा है, तो इससे क्लियर हो जाता है। ऐसा प्रतीत होता है कि यह एक चित्रशाला थी। यहाँ पे अगर आगे हम लोग देखते हैं कि यह जो है ऐसा लगता है कि चित्रशाला थी और यहाँ पे चित्र ही केवल बनते थे। यहाँ मानव मानव आकृतियाँ भी बनाई जाती थी, यानी कि यहाँ पे जो मनुष्यों की जो आकृतियाँ होती थी उन्हें भी बनाया जाता था। विंध्याचल की पहाड़ियों से अधिकांश चित्र शिकार के ही मिले हैं। यहाँ पे जो विंध्याचल की पहाड़ियों से जो है ज़्यादातर जो चित्र हैं वो शिकार करते हुए मिले हैं। सांभर, बारहसिंगा, हाथी, घोड़ा, गैंडा, जंगली सुअर आदि के शिकार को चित्रों के माध्यम से प्रदर्शित किया गया है। चित्रों को दौड़ते, गिरते, उड़ते एवं प्रहार कर, करने की मुद्रा में अत्यंत सजीवता से प्रस्तुत किया गया है। दोस्तों ये बात है उस ज़माने की जब ना रंग सही से थे और ना ही कोई ऐसा वस्तु था जिससे कि चित्र बनाया जा सके अच्छे तरीके से। आजकल पेंसिल, पेन और और तरह तरह की मशीनें हो गई हैं, टेक्नोलॉजी हो गई है, तो चित्रों को बनाना आसान है। लेकिन उस समय जो है इस तरह से इतने अच्छे तरीके से बनाया गया था कि वो लोग एकदम सजीव प्रतीत होते हैं और एकदम अच्छे से मालूम चलता है कि कौन से जानवर बनाए गए हैं। तो उस समय के लोग कितने, आप समझ सकते हैं कि कितने ज़्यादा टैलेंटेड थे, ऐसा मान सकते हैं, क्योंकि वहाँ उस समय जो चित्र बनाए गए थे सिलबट्टे पे रंग को पीस वगैरह के, वो आज तक भी हम लोग समझ सकते हैं कि ये इस चीज़ का चित्र है। चित्रों को दौड़ते हुए गिरते हुए ये हम लोगों ने देख लिया कि एकदम अच्छी तरीके से प्रस्तुत किया गया है। आगे देखते हैं हम लोग चित्रों में गतिशीलता, शक्ति, भाव एवं आक्रामकता का अद्भुत सामंजस्य है। यानी कि उन चित्रों में जो है गतिशीलता, यानी कि जैसे दौड़ते हुए अगर कोई जानवर है तो वो आसानी से मालूम चल रहा है कि दौड़ रहा है। शक्ति, भाव, यानी कि कौन सा भाव है उन जानवरों का या मनुष्यों का, और आक्रामकता यानी कि कैसे आक्रामक वो दिख रहे हैं, वो सारा जो है अच्छी तरीके से दिख रहा है। अद्भुत आखेट चित्र समूह में चित्रित है, यानी कि एक अच्छा आखेट यानी कि शिकार करते हुए उस चित्र समूह में जो चित्रित है। आयुध एवं उनके प्रयोग की पद्धति को भी चित्रित किया गया है। संभवतः इन्हीं चित्रों के माध्यम से वे अपनी भावी पीढ़ी को आखेट की शिक्षा देते रहे होंगे। यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो ये चित्र था इन्हीं से जो है वो लोग अपने आने वाली पीढ़ी के जो बच्चे होते थे उनको जो है शिकार करने की शिक्षा देते थे। विंध्याचल क्षेत्र के प्रागैतिहासिक मानव जादू टोना टोटका आदि में भी विश्वास करते थे। यहाँ पे आगे बोला जा रहा है कि जो विंध्याचल क्षेत्र है, विंध्याचल पहाड़ियाँ हैं, उनके वहाँ पे आसपास जो थे मानव थे उनको जादू में, टोना में या टोटका में भी विश्वास था। इनकी पुष्टि स्वाभाविक चित्र षटकोण आदि से मिलती है जो इन गुफाओं में चित्रित किए गए हैं। यानी कि इसकी अगर पुष्टि करनी हो कि वो लोग जादू टोटा टोना मांगते थे तो इसकी पुष्टि यहाँ से हो जाती है, क्योंकि विंध्याचल की पहाड़ियों में जो है षटकोण की जो है चित्र मिली है, जिससे कि मालूम चल जाता है कि षटकोण वगैरह जहाँ पे चित्र बने होते हैं उनसे मालूम चलता है कि यहाँ पे जो है नाटक और टोटका और क्या कहें जादू टोना जो है मानते थे लोग। जो इन गुफाओं में जो गुफाओं में चित्रित हुए हैं। विंध्याचल क्षेत्र के प्रागैतिहासिक मानव जादू टोना आदि में विश्वास करते थे। आगे देखते हैं जो इन गुफाओं में चित्रित किए गए थे। विंध्याचल के अतिरिक्त मध्य प्रदेश के रायगढ़, जबलपुर, रीवा, पन्ना, सागर, पंचमढ़ी, भोपाल, ग्वालियर, दतिया, मंदसौर, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, बनारस, बांदा, उत्तरांचल के कुमायूं, दक्षिण भारत में हैदराबाद, कोम्पल, श्रीमय श्रीयमुख पर्वत, पिल्लकिहल, मास्की, कोडवी कनाल आदि की गुफाओं में प्रागैतिहासिक चित्रकला के साक्ष्य मिले हैं। भारत में जो है विंध्याचल के अतिरिक्त ये सारे साक्ष्य हैं कि यहाँ पर जो है चित्रकला के जो है प्रागैतिहासिक काल चित्रकला के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ पे कोई ना कोई चित्र मिला है। आगे देखते हैं आधुनिक विद्वानों ने इन चित्रों को पाषाणिक लोक कला की संज्ञा दी है, यानी कि पत्थरों के ज़माने में जो लोक कला थी उसकी संज्ञा दी है। प्रागैतिहासिक चित्रकला की श्रृंखला ऐतिहासिक युग तक क्रमबद्ध गतिमान प्रतीत होती है, यानी कि चित्रकला है वो ऐतिहासिक युग तक एकदम क्रम के रूप से गतिमान दिखती है। अब आगे चलिए देखते हैं हम लोग शैलीगत ऐतिहासिक विभाजन।
यानी कि किस प्रकार से जो है ऐतिहासिक विभाजन किया गया है शैलियों के अंतर्गत। प्रागैतिहासिक चित्रकला का शैलीगत ऐतिहासिक विभाजन श्री वाकणकर एवं श्याम कुमार पांडे ने निम्नलिखित क्रम में किया है। स्वाभाविक, शैलीबद्ध, नियोजी एवं अलंकृत प्रचलित। जो पहले की जो कलाएँ थीं उनका जो है अलग अलग तरीके से वर्णन किया गया है कि उस समय कौन कौन सी चित्रकलाएँ थीं, उनको जो है अलग अलग कैटेगरी में रखा गया है। तो वही जो है स्वाभाविक चित्रकला है, शैलीबद्ध चित्रकला है, नियोजी एवं अलंकृत चित्रकला है एवं प्रचलित चित्रकला है। तो इसमें हम लोग पहले देख लेते हैं स्वाभाविक चित्रकला। स्वाभाविक चित्रों में मुख्य रूप से पशुओं के चित्र बने हैं। कायिक आकृतियों को रंगों से भरा गया है। इसका सर्वोत्कृष्ट उदाहरण मध्य प्रदेश का भीमबेटका है। यानी कि मध्य प्रदेश के भीमबेटका में जो चित्र प्राप्त हुए हैं वह जो है बहुत ही अच्छे चित्र हैं और उनमें जो है पशुओं के चित्र बनाए गए हैं और उनमें जो है उनका जो शरीर है उसको रंगों से भरा गया है। तो ये एक कैटेगरी हो गई स्वाभाविक चित्रकला और इसका जो है उदाहरण अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश का भीमबेटका है। आगे हम लोग देखते हैं शैलीबद्ध चित्रकला। शैलीबद्ध चित्रकला स्वाभाविक चित्रकला से अधिक प्रचलित दिखाई पड़ती है। इस समय पशुओं के साथ मानव चित्र भी बनने लगे थे। पशु आकृतियों के निर्माण की तकनीक से भी विकास हुआ। इस समय तक मानव आकृतियाँ चौखटी बनने लगी थीं। इसकी काया को पटरीदार तथा टेढ़ी मेढ़ी रेखाओं से भरे जाने लगा था। कतिपय आकृतियाँ तिकोनी भी निर्मित हैं। वृत्ताकार अंग भी कहीं कहीं से दिखाई पड़ते हैं। यहाँ पे दो बार हो गया है, कतिपय आकृतियाँ तिकोनी भी निर्मित हैं, वृत्ताकार अंग कहीं कहीं से दिखाई पड़ते हैं। इस कला के विकास में कत्थई, गुलाबी एवं पीले रंग का प्रयोग किया गया है। दोस्तों यहाँ पे ये दो बार लिखा जा चुका है तो इसको आप ना ध्यान दें, इसको एक ही बार पढ़ना है कि कतिपय आकृतियाँ तिकोनी भी निर्मित हैं, वृत्ताकार अंग भी कहीं कहीं से दिखाई पड़ता है और इस कला के विकास में जो है कत्थई, गुलाबी तथा पीले रंग का प्रयोग किया गया है। यानी कि हम लोगों ने देखा स्वाभाविक चित्रकला जिसमें कायिक आकृतियों को रंगों से भरा गया है और इसमें पशु के ज़्यादा चित्र बनाए गए हैं और ये जो है उसका उदाहरण जो है मध्य प्रदेश का भीमबेटका है। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि शैलीगत चित्रकला, शैलीबद्ध चित्रकला में जो हम लोग देखते हैं कि इसमें जो है पशुओं के साथ साथ मानव के चित्र भी बने गए हैं और इनमें जो है कत्थई, गुलाबी तथा पीले रंग का प्रयोग किया गया है और इसमें जो है आकृतियाँ चौखटी बनने लगी थीं। अब आगे हम लोग देखते हैं नियोजित एवं अलंकृत चित्र। अलंकृत चित्र में चौकोर आकृतियों का प्रयोग नहीं मिलता है। इस समय लंबी लंबी मानव आकृतियाँ की जाने लगी थी। इस समय की अधिकांश आकृतियाँ गतिमान निर्मित की गई है। यथा दौड़ते, उछलते, कूदते आदि इन चित्रों में गतिशीलता एवं प्रवाह दोनों ही दिखाई पड़ता है। इन चित्रों में शारीरिक अवयवों के नियोजन पर विशेष बल नहीं दिया गया है। पशु आकृतियाँ परिवेश की अवस्था में उकेरी गई हैं। यानी कि इस चित्र में जो नियोजित और अलंकृत जो चित्र है इसमें जो है गतिमान चीज़ों को दिखाया गया है। जैसे कोई जानवर दौड़ रहा है उसको दिखाया गया है, कोई जानवर उछल रहा है उसको दिखाया गया है। तो इसमें गतिमान चित्र को जो है ज़्यादा निर्मित किया गया है, इसको जो है इस कैटेगरी में रखा गया है। और इन चित्रों में शारीरिक अवयवों के नियोजन पर विशेष बल नहीं दिया गया है। पशु आकृतियाँ परिवेश की अवस्था में उकेरी गई हैं, यानी कि उस समय जो पशु की आकृतियाँ थीं उसी परिवेश में जो है उकेरी गई हैं।
यह उल्लेखनीय है कि अधिकांश पशु आकृतियाँ हिंसक पशुओं की है। धनुष बाण से पशुओं का शिकार एवं घेर कर पशुओं का शिकार अत्यंत स्वाभाविक ढंग से चित्रित किया गया है। कुछ पशुओं द्वारा भागने तथा हाँफने की अवस्था भी चित्रित है। इनमें मुखौटों का भी प्रयोग किया गया है। तो नियोजित एवं अलंकृत चित्र में हम लोग देखते हैं कि पशुओं की जो अलग अलग मूवमेंट थी और जो अलग अलग चाल थी उनको जो है यहाँ पे वर्णन किया गया है कि उन्हें भागते हुए, पकड़ते हुए और उनका शिकार करते हुए जो है इसमें एकदम जीवंत तरीके से दिखाया गया है। अब चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं अगला परंपरागत चित्रकला। प्रागैतिहासिक चित्रकला से सामाजिक जीवन निर्माण का भी परिज्ञान होता है। इस शैली में जी, जीवनचर्या का अंकन है। मानव एवं उनके पालतू पशुओं का चित्रण इस कला की विशेषता है। ज्यामितीय आकार, हल आदि कृषि अवस्था का बोध कराते हैं। कतिपय झोपड़ियाँ एवं मानवीय आकृतियों का स्वतंत्र चित्रण भी देखने को मिलता है। लिंग भेद चित्रण भी अत्यंत सूक्ष्मता से किया गया है। परंपरागत चित्र में कई रंगों का प्रयोग किया गया है। तो परंपरागत चित्रकला में जो है कई रंगों का प्रयोग किया गया और इसमें जो है लिंग भेद चित्रण भी अत्यंत सूक्ष्मता से किया गया है, यानी कि स्त्री और पुरुष आसानी से मालूम चलते हैं। और कतिपय झोपड़ियाँ एवं मानव मानवीय आकृतियों का स्वतंत्र चित्रण भी देखने को मिलता है, यानी कि इस पे जो है झोपड़ियाँ भी बनाई गई हैं और मानव की जो आकृति है उनको भी बनाया गया है। तो परंपरागत चित्रकला में जो है बहुत अच्छे तरीके से सभी चीज़ों को हम मालूम कर सकते हैं कि उस समय मानव किस अवस्था में था, झोपड़ी में रहता था या नहीं रहता था, और कौन से पालतू जानवर उसके पास थे, और स्त्री पुरुष का किस प्रकार से वर्णन हुआ है, और कौन कौन से रंग उसमें भरे गए हैं। ये सारी जो है परंपरागत चित्रकला में अच्छे तरीके से दिखाए गए हैं। अगला हम लोग देखते हैं कि प्रचलित शैली की चित्रकला। ये कौन सी चित्रकला है? प्रागैतिहासिक चित्रकला की चरम स्थिति में क्षेत्र विस्तार का अंकन है। ऐसी दशा में युद्ध का अंकन स्वाभाविक है। उस काल में तीर धनुष भाला बर्छी के साथ योद्धाओं को युद्धरत दिखाया गया है। हाल एवं ढाल एवं तलवार के साथ योद्धाओं का चित्रण भी है। इस समय पूजा का दृश्य एवं देवी देवताओं की मूर्तियों का भी चित्रण किया गया है। प्रतीकों का भी चित्रित किया गया है। झोपड़ियों का चित्र, नाचना, गाना बजाना, उपासना, पशुचारण आदि को भी अत्यंत सम्मानित स्थान दिया गया है। तो इसमें हम लोग देख लेते हैं प्रचलित शैली की चित्रकला में जो है नाचते हुए और युद्ध करते वगैरह, धनुष तीर भाला फेंकते वगैरह भी दिखाया गया है। इस शैली में जो है बहुत सारी चीज़ें दिखाई गई हैं, जैसे कि देवी देवताओं के दृश्य भी दिखाए गए हैं, उनकी मूर्तियाँ भी बनाई गई हैं और झोपड़ियों का चित्र, नाचना, गाना बजाना भी दिखाया गया है। यानी इस समय जो है मानव जो है थोड़ा ज़्यादा विकसित हो चुका था और इस समय उन्हें बहुत अच्छी जानकारी हो चुकी थी चित्रों को बनाने में। तो उन लोगों ने जो है हर एक मोमेंट को चित्र में परिवर्तित किया था। तो इसमें हम देख सकते हैं प्रचलित शैली में जो है बहुत सारी चीज़ें दिखाई गई हैं, जैसे कि युद्ध का होना, युद्ध युद्ध को भी वर्णन किया गया है, योद्धा का भी वर्णन किया गया है, देवी देवताओं का भी वर्णन किया गया है, तलवार का धार, ढाल और तलवार लिए योद्धाओं का भी वर्णन है। तो ये जो है प्रचलित शैली की चित्रकला में इसको वर्णन किया गया है।
तो हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया कुछ तीन या चार तरीके, पाँच तरीके के जो प्रागैतिहासिक चित्रकला थे उसका जो है उसका जो अलग अलग भाग समझ सकते हैं कि अलग अलग चित्र को किन किन कैटेगरी में रखा गया था, उसको हम लोगों ने देख लिया है। तो इससे पहले हम लोगों ने पहले कैटेगरी थी स्वाभाविक चित्रकला, दूसरी थी शैलीबद्ध चित्रकला, तीसरी थी नियोजित एवं अलंकृत चित्र, और चौथा था परंपरागत चित्रकला और प्रचलित शैली चित्रकला। तो ये सारी चित्रकला की अलग अलग कैटेगरी थी, वर्ग थे, जिनमें हम लोगों ने चित्र को विभाजित किया था। और ये भी, ये विभाजन जो था इसको जो है श्री वाकड़ एवं श्याम सुंदर पांडे ने किया था। अब आगे चलिए हम लोग देख लेते हैं प्रागैतिहासिक चित्रकला के प्रमुख चित्र, यानी कि प्रमुख चित्र कौन कौन से हैं प्रागैतिहासिक चित्रकला के। तो पहला जो है मध्य प्रदेश के सिंघमपुर, सिंहमपुर गुफा से शिकारियों द्वारा घेर कर हिंसक पशु के शिकार का चित्र प्राप्त हुआ है। कुछ पशु क्रोधित एवं गतिमान अवस्था में हवा में उछलते दिखलाए दिखलाए गए हैं। शिकारी की आवेश भी स्थिति में गतिमान चित्रित किए गए हैं। यानी कि मध्य प्रदेश का सिंहपुर जो है वहाँ पे जो है गुफा में जो है शिकारियों को जो है शिकारी जो है घेर कर हिंसक पशु का शिकार कर रहे हैं, उसका जो है चित्र दिखाया गया है। और कुछ पशु जो है इसमें क्रोधित दिखाए गए हैं और गतिमान अवस्था में यानी दौड़ते वगैरह और हवा हवा में उछलते हुए दिखलाए गए हैं। और शिकारी का आवेश आवेश भी स्थिति में गतिमान चित्रित किया गया है, यानी कि जो शिकारी हैं वो लोग भी दौड़ते वगैरह दिखाए गए हैं। तो यह था मध्य प्रदेश के सिंहपुर गुफा से। अब अगला हम लोग देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के सोनभद्र, यानी कि उत्तर प्रदेश के सोनभद्र की विंध्याचल की पहाड़ियों से अत्यंत मार्मिक चित्रों का अंकन प्राप्त होता है। लखानिया दराई की गुफा से हाथी पकड़ने का चित्र, यहीं की एक अन्य गुफा से सुअर के आखेट का चित्रण मिलता है। एक थोड़ी आकृति का सुअर आयुध पीठ में घुसा होने से आयत दिखलाया गया है। उसका पैर टेढ़ा हो गया है, पीड़ा के कारण उसका मुंह खुला हुआ है, कान खड़े हैं, कूची में रंग लगाया प्रतीत होता है। यानी कि इसमें जो है उत्तर प्रदेश में जो सोनभद्र में कहा जा रहा है कि अत्यंत मार्मिक चित्रों का अंकन किया गया है। और यहाँ पे जो है लखनिया में जो है लखानिया में दराई की गुफा से हाथी पकड़ने का चित्र प्राप्त हुआ है, यानी कि जो दराई की गुफा है वहाँ पे जो है हाथी को पकड़ते हुए चित्र बनाया गया है और एक सुअर का जो है शिकार करते हुए चित्र बनाया गया है। और इस चित्र के बारे में थोड़ी सी विशेषता ये है कि सुअर आयुध पीस में पीठ में घुसा होने से आहत दिखलाया गया है, उसका पैर जो है वो टेढ़ा हो गया है और पीड़ा के कारण उसका जो है मुंह खुला हुआ है, कान खड़े हैं और कूची में रंग लगाया प्रतीत होता है। अगला हम लोग देखते हैं तो मध्य प्रदेश पंचमढ़ी से भी कुछ प्रागैतिहासिक चित्र प्राप्त होते हैं। पंचमढ़ी की गुफा में बकरी चराते चरवाहे, शहद इकट्ठा करता व्यक्ति एवं गाय चराने वाले चित्रित गाय चराने वाले चित्रित हैं। गार्डन महोदय ने इसे निषाद जाति की संस्कृति से संबंधित बतलाया है। यानी कि यहाँ पे जो है मध्य प्रदेश में जो बातें हो रही हैं, पंचमढ़ी से जो भी चित्र मिले हैं उसमें बकरी चराते हुए चरवाहों का चित्रण किया गया है, शहद इकट्ठा करते हुए व्यक्ति का चित्रण किया गया है एवं गाय चराते हुए व्यक्तियों का चित्रित किया गया है। और इसमें जो गार्डन महोदय हैं, जो एक इतिहासकार हैं, उन्होंने इस इसे जो है निषाद जाति की संस्कृति बताया कि ये जो है निषाद जाति से संस्कृति, निषाद जाति की संस्कृति से संबंधित है। अगला हम लोग देखते हैं मध्य प्रदेश होशंगाबाद के आदमगढ़ से भी कतिपय आकर्षक प्रागैतिहासिक चित्र प्राप्त हुए हैं। यानी कि मध्य प्रदेश में जो होशंगाबाद है वहाँ के आदमगढ़ से जो है अच्छे अच्छे चित्र प्राप्त हुए हैं। इस चित्र में घोड़े हाथी पर बैठकर शिकारियों को शिकार करते दिखाया गया है। कतिपय शिकारी पैदल पैदल भी चित्र हैं, यानी कि कुछ शिकारी जो हैं वो पैदल भी चित्रित है और बाकी शिकारी जो हैं वह घोड़े पर या तो बैठे हैं या फिर हाथी पर बैठे हैं। तो ये सब हम लोगों ने देख लिया कि प्रागैतिहासिक चित्रकला के प्रमुख चित्र जो थे उनको देख लिया। इसके अलावा भी बहुत सारे चित्र हैं, लेकिन ये जो थे प्रमुख प्रमुख चित्र थे। अब हम लोग देख लेते हैं कि प्रागैतिहासिक चित्रकला की विशेषताएँ क्या हैं। तो यहाँ पे पहला विशेषता है प्रागैतिहासिक चित्र सतपुड़ा, विंध्याचल, कैमूर आदि पहाड़ियों के शिलालेख, शिला शिलाखंडों, गुहाओं, दर्रों, गुफाओं की दीवारों एवं फर्श पर बनाए गए हैं। यानी कि इसकी पहली विशेषता है कि ये जो है सतपुड़ा, विंध्याचल, कैमूर की पहाड़ियों की शिलाखंडों पर, गुहाओं, दर्रों पर और गुफाओं की दीवारों एवं फर्श पर बनाए गए हैं। प्रागैतिहासिक चित्रकला विकासात्मक दिखती है जो पांच भागों में वर्गीकृत है। यह जो है विकासात्मक दिखती है, यानी कि इसका विकास होता गया। पहले जो है लोगों ने रेखाओं को बनाया, फिर आगे चल के लोगों ने अच्छा चित्र बनाया और इसमें रंग भी भरे, और ये जो है पांच भागों में वर्गीकृत है। पहले केवल जानवरों के चित्र मिले थे, उसके बाद हम लोगों ने देखा जानवर और मनुष्यों के भी चित्र मिलने लगे, उसके बाद शिकार वगैरह करते हुए भी चित्र मिलने लगे। तो ये जो है इसको पांच भागों में वर्गीकृत किया गया है और ये जो है इसमें विकास देखने को मिला है। इस चित्रकला में जो है लगातार अच्छा विकास होता रहा। चित्रकला की मुख्य, अगला देखते हैं चित्रकला की मुख्य विषय वस्तु आखेट है। यानी कि जो भी चित्रकला हमने देखी प्रागैतिहासिक काल में, उसमें जो है ज़्यादातर शिकार करते हुए दिखाया गया है। यानी कि उस समय ज़्यादातर शिकार होते थे और लोग शिकार से ही अपना भोजन वगैरह करते थे, तो शिकार को है ज़्यादा दिखलाया गया है। अगली विशेषता हम लोग देखते हैं प्रागैतिहासिक चित्रकला में आखेट के अतिरिक्त लोक जीवन से संबंधित यथागायन, वादन, नर्तन, कृषि आदि का भी चित्रण है। जैसे कि हम लोगों ने देखा कि ये एक विकासात्मक प्रक्रिया थी, इनमें इसमें विकास होता गया और आगे जाते जाते और अच्छे अच्छे चित्र आने लगे। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आखेट के अतिरिक्त यानी कि शिकार के अतिरिक्त जो है यहाँ पे यथा गायन यानी कि लोगों को गाते हुए, वादन करते हुए, नाचते हुए और कृषि करते हुए भी चित्रण किया गया है। ये तो इस ये था इसका चौथा विशेषता। अब आगे हम लोग देखते हैं रंगों में काला, सफ़ेद एवं लाल लाल रंग का भी प्रयोग, लाल रंग का प्रयोग अधिक किया गया है। अगर इसकी एक और विशेषता देखें तो इसमें जो है लाल रंग का और सफ़ेद रंग का और काले रंग का जो है ज़्यादा यूज किया गया है प्रागैतिहासिक चित्रकला में। अगला देखते हैं प्रायः रेखाओं के द्वारा रेखा चित्र भरे गए हैं, यानी कि जो रेखा चित्र है उनको जो है रेखाओं के द्वारा भरा गया है। अगला देखते हैं अधिकांश चित्र एक ही रंग के हैं, यानी कि ज़्यादातर चित्र जो है प्रागैतिहासिक चित्रकला पे एक ही रंग के हैं। अगला देखते हैं गीले रंगों के साथ सूखे रंगों को भी स्थान दिया गया है, यानी कि यहाँ पे जो है गीले रंगों का यूज भी किया गया है और सूखे रंगों का भी यूज किया गया है। और अगला और लास्ट देखते हैं रंगों की योजना अत्यंत सावधानी से की गई है, यानी कि रंगों को जो भरा वगैरह गया है वो जो है बहुत सावधानी से किया गया है।
इन सारी जानकारियों को हम लोग देखने के बाद इसका निष्कर्ष देख लेते हैं कि उपयुक्त विवरणों के विश्लेषण से ज्ञात होता है कि प्रागैतिहासिक चित्रकला विशेष रूप से उन स्थलों से प्राप्त होती है जो पहाड़ी बाहुल्य है। अधिकांश चित्र पहाड़ों की गुफाओं से प्राप्त हुए हैं। इनमें चित्रकला का प्रमुख वर्ण शिकार करना है। सामाजिक जीवन से संबंधित चित्र भी प्राप्त होते हैं। चित्रों को रंगने के लिए रंगों के अस्तित्व का भी परिज्ञान होता है। विकास क्रम आधार पर प्रागैतिहासिक चित्रकला को पांच भागों में विभाजित किया गया है। निष्कर्ष में हम लोग देखते हैं कि ये सारा देखने के बाद अगर हम छोटे में देखें कि प्रागैतिहासिक चित्रकला क्या है, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ये जो है उन स्थलों से प्राप्त हुए हैं जो पहाड़ी बाहुल्य है, यानी कि प्रागैतिहासिक चित्रकला जो है पहाड़ों में सबसे ज़्यादा पाई गई, क्योंकि वहाँ पहाड़ जल्दी नष्ट नहीं होते हैं और इसीलिए वहाँ पे बचे रहते हैं। तो यहाँ पे जो है ज़्यादातर जो चित्रकला है वो जो है पहाड़ों से पाई गई और इनका जो, इन चित्रकला का जो है मुख्य उद्देश्य जो था वो था शिकार करना। और सामाजिक जीवन से संबंधित चित्र भी प्राप्त हुए हैं, उतने नहीं हुए हैं लेकिन हुए हैं। और लेकिन चित्रों को रंग के रंगों के लिए रंग का अस्तित्व भी परिज्ञान होता है, यानी कि जो रंग का अस्तित्व हो उनको जानना जानना चाहिए था, यानी कि वो लोग जो है रंगों को जानते थे। अगर आपको कोई भी चीज़ रंगना है तो आपको रंगों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो वही यहाँ पे कहा जा रहा है कि रंगों की जानकारी उन्हें थी पहले से ही। विकास क्रम के आधार पर प्रागैतिहासिक चित्रकला को पांच भागों में विभाजित किया गया है, यानी कि अगर विकास क्रम में देखा जाए तो इसे पांच भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें इसके विकास को दिखाया गया है कि पहले किस प्रकार के चित्र बनाए जाती थी, उसके बाद इस पर सुधार हुआ और कौन कौन से चित्र बनाए जाने लगी, इनमें क्या बढ़ोतरी हुई, ये सारी बातें जो है इसमें पांच भागों में विभक्त किया गया है। तो यहाँ पे हम लोग ने देख लिया प्रागैतिहासिक चित्रकला की परिभाषा, उसकी विशेषताएं, उसे किस प्रकार से बनाया जाता था और ये जो है कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको यह सारा चीज़ समझ में आ गया होगा और आपको अच्छी तरह से वीडियो समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।